अस्सलाम अलेकुम कैसे आप सब लोगे वेलकम बैक हो गया जिस तरह कर्वी गोली चबाई नहीं जाती बलके निगली जाती है इसी तरह दुख नाकामी और धोके जैसी कर्वी बातों को सीधा निगल लिया जाता है करते रहोगे तो आपके जिन्दगी हमेशा कर भी रहेगी इसके कहने का मतलब है कि पीछे क्या हुआ उसे पूल जाओ आगे की प्लैनिंग करो दुनिया का बहतरी लाइफ स्टाइल ये है कि अपनी हामदनी में मुझारा करना सीधिये अगर आपको पैसे चाहिए हो तो अपने आमदनी के हिसाब से आप जमा करें किसी से लोग या फ्रोड से नहीं अगर आपको अपने खाब पूरे करने तो आप अपने पैसों से करोगे तो उसी में मता है और अल्ला की रदामंदी भी और हमेशा अलाल खाईए और अल्ला से उम्मीद रखो बंदे से मागोगे तो खालियात आओगे अल्ला से मागोगे तो कुछ ना कुछ लेके आओगे काम्याब बनने के लिए सबसे पहले आपने वक्त जाया नहीं करना अपना वक्त बहुत किम्तिया वक्त जाया नहीं करना अगर ताया होगा तो दुबारा नहीं आएगा दूसरा यह तसलसुल पर करार रखे हैं तीसरा प्रैक्टिस करें प्रैक्टिस होना कामिल बनाती है चौथा खुद एदिमाद करो अपने पर वरोसा रखो पांचवा कुछ भी हो आगे बढ़ते रहो एक वक्त आएगा जो सिर अल में आप खुश रहो एसी नहीं कि अगर आप अगर आप अगए तो आप उदास हो जाए और अल में आप खुश रहो पांट आठवा इमानदारी काम्याप की गुंजी है दस्वा रवय अच्छा रखे रवय यह सब कुछ है लोगों के साथ आपकी बातचीत क्या है वो स सब कुछ कर सकता हूं सबसे मैं बात किसी को नीचा दिखाने की कोशिश ना करें वन्ना आपके साथ भी यह होगा किसी को नीचा दिखाने की कोशिश ना करें मैंनत करते रहो सिला देने वाली जात हो अल्ला है आज के लिए इतना ही काफी थैंक्यू सो मच अल्ला आपिस अ नहाय लगना